गर्भ के अंदर आपका शिशु किक मारता है, गुलाटी करता है और फ्लिप करता है, लेकिन क्या आपको एग्जैक्टली पता है कि गर्भ में आपका शिशु क्या कर रहा है? वैसे आपको बता दूं कि pregnancy के नौवें महीने में यानी कि pregnancy के अंतिम दौर में शिशु अपना हेड डाउन कर लेता है, यानी कि अपने सर को बर्थ कैनाल की तरफ कर लेता है। और हर शिशु का हेड डाउन करने का समय यानी कि सही पोजीशन में आने का समय अलग अलग होता है। आमतौर पर pregnancy के बत्तीसवें हफ्ते से लेकर छत्तीसवें हफ्ते तक बहुत से शिशु अपना सर नीचे की ओर कर लेते हैं, लेकिन कई बार डिलीवरी डेट से कुछ हफ्ते पहले या फिर जन्म लेने के कुछ समय पहले शिशु अपना हेड डाउन कर सकता है। और आपको बता दूं, नॉर्मल डिलीवरी के लिए शिशु का सर नीचे की ओर होना बहुत ज्यादा जरूरी होता है ताकि शिशु बर्थ कैनाल से होते हुए आसानी से बाहर निकल सके। और जब शिशु हेड डाउन कर लेता है तो उसे सेफलिक पोजीशन कहा जाता है और cephalic position normal delivery के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छी मानी जाती है। और सेफलिक पोजीशन में जब शिशु होता है तो गर्भवती महिला को कॉम्प्लिकेशंस होने के खतरा भी बहुत कम होता है। और बच्चे का इस पोजीशन में होने की वजह से डिलीवरी में समय भी कम लगता है और माँ को दर्द भी कम होता है। इसलिए शिशु का सेफलिक पोजीशन में आना जन्म के लिए सबसे सही पोजीशन माना जाता है। लेकिन कई बार pregnancy में कॉम्प्लिकेशंस की वजह से शिशु हेड डाउन नहीं कर पाता, ब्रीच पोजीशन या ट्रांसवर्स पोजीशन में रह सकता है और ऐसे में आमतौर पर नॉर्मल डिलीवरी करवाना संभव नहीं होता। तो pregnancy के दौरान कई बार गर्भवती महिलाओं के मन में ये सवाल उठता है कि अगर उनके शिशु ने हेड डाउन कर लिया है तो क्या pregnancy के नौवां महीना आते आते शिशु अपनी पोजीशन चेंज तो नहीं कर लेगा। तो दोस्तों आपको बता दूं कि जब pregnancy के नौवें महीने में शिशु एक बार हेड डाउन कर लेता है और अपने हेड को पेल्विक एरिया में फंसा लेता है तो उसके बाद शिशु अपनी पोजीशन चेंज नहीं करता है, क्योंकि इसके बाद उसका सर जो है वो बर्थ कैनाल में लॉक हो जाता है और ये जरूरी भी होता है। इससे शिशु डिलीवरी के दौरान आसानी से बाहर आ जाता है। pregnancy के दौरान शिशु ने हेड डाउन कर लिया है, इसके कुछ संकेत भी होते हैं। pregnancy के आठवें महीने के अंतिम समय में आपके डॉक्टर्स आपको बता देंगे कि शिशु ने हेड डाउन किया है या फिर नहीं। इसके लिए डॉक्टर्स अल्ट्रासाउंड या फिर डॉपलर टेस्ट करेंगे और आपको शिशु की पोजीशन के बारे में बता देंगे। इसके अलावा जब गर्भवती महिलाएं अपने पेट के नीचे के हिस्से में टच करती हैं तो उन्हें वहां पर कुछ गोल या फिर सैकेट सा महसूस होता है। तो आपको बता दूं कि ये बच्चे का सर हो सकता है और ये ये संकेत देता है कि बच्चे ने हेड डाउन कर लिया है। इसके अलावा अगर आपको पेट के नीचे के हिस्से में हल्की गुदगुदी, हिचकियां या फिर पेट के ऊपर के हिस्से में लात मारने जैसा महसूस होता है तो ये भी इस बात का संकेत होता है कि आपका शिशु head down position में आ चुका है। क्योंकि जब बच्चा हेड डाउन करता है तो आपको शिशु की जो किक है वो पेट के ऊपर के हिस्से में महसूस होती है और पेट के नीचे के हिस्से में आपको हल्की गुदगुदी महसूस होती है और ये गुदगुदी आपको बच्चे के हाथों से होती है। इसके अलावा दोस्तों, जब शिशु हेड डाउन कर लेता है तो आपको पेट के निचले हिस्से में शिशु की हार्ट बीट महसूस होती है। यहाँ तक कि अगर इस दौरान आप अपने साथी को बच्चे की दिल की धड़कन सुनने को कहेंगी तो उन्हें ये धड़कन सुनाई भी देती है। और अगर आपको पेट के निचले हिस्से में दिल की धड़कन सुनाई दे तो ये इस बात का संकेत होता है कि शिशु ने हेड डाउन कर लिया है। और दोस्तों, यहाँ मैं आपको बता दूं कि सबसे सही तरीका है डॉक्टर के द्वारा अल्ट्रासाउंड या फिर डॉपलर टेस्ट करना, क्योंकि उससे डॉक्टर्स को आसानी से ये दिख जाता है कि शिशु ने हेड डाउन किया है या फिर नहीं। और अगर आपने अल्ट्रासाउंड करवा लिया है और आपके डॉक्टर ने आपको ये कहा है कि शिशु ने अभी हेड डाउन नहीं किया है, शिशु ब्रीच पोजीशन में है या फिर ट्रांसवर्स पोजीशन में है, तो ऐसे में आपको अपने डॉक्टर को फॉलो करते रहना है। तो इसी के साथ वीडियो को समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।